गुड मॉर्निंग ग्रीड शिक्स आई होप यू अलर वाल एन फिट अन फाइन आट यूर होम क्लास वी आर डूइंग थर्ड चैप्टर हैलन किलर क्लास असी उस चैप्टर दे बैक एक्सरसाइज शब्द अर्थ कर लेने आज असी करांगे प्रशना दे उत्तर दियो इस दिशादा की कारण सी ठीक है वच्चे तुसे चैप्टर नू ते आना सुने आना तुता नू पता आना की प्रोब्लम होई सी अंजी वच्चे जनम वेले हैलन किलर बिल्कूल सहत मन सी अजे उस दी उमर पूरे दो साल दी वी नहीं होई सी कि उस नू तेज बुखार हो हो या वो तेज बुखार सी उसनू तेज बुखार जेड़ा चाड़ गया सी उस दी अखांदी जोती ते सुनन शक्ती खत्व होंदा कारण सी ठीक है वच्चे सेकिंड कोश्चन है हैलन किलर दे जीवन विच उस लई दो बड़े सहारे कहड़े कहड़े सैं एंस लीवान द हैलन किलर दे जीवन विच की महत्तर सी बच्चे उस दे ले हुन हैलन किलर दे कोई प्रोबलम आगी है बच्चे जो दो भी प्रोबलम आदे देता नू पता सब तो पहलों साटे नाल कोन करदाया मापाप सेकिंड उस दे टीचर्स ठीक है बच्चे हैलन किलर दे जीवन वि पहला थामचन हैलन दे मापे दूज़ा उश दी अध्यापका एंड सलेवान ए लोग हैलन दे जीवन संगर्ष उधे जो जीवन दा संगर्षी सी विच सब तो बद सहाई होई उश दे जीवन दे संगर्ष विच बच्चे एहे दोने मावाप ते उस दे टीचर बद सहाई एक वधिया वक्ता एक वधिया पाशन देन वाली एक वधिया राइटर एक वधिया जड़ी हेलपर गुंगे साबित हुई ठीक है बच्चे थर्ड कोश्चन है विमारी पिछो हैल नो केडियां केडियां अंकडा दा सामणा करना पर आए पच्छों हो देखो प्रोब्लम वा सब तो बड़ी नाव चारी हो दीख साकती है ना सुन साकती है ना सुनन करके उन्हों दी बुलन दी शक्ती भी चलेगी ठीक है बिमारी पिछो है लंद या अक्खा दी जो सुनन दी शक्ती जान दी रही बाहरी दुनिया नाल वेखंजा सुनन नाल जो बंदे रसबंध होंदा है ओ टूट गया देखनी साकती तो की मैसूस करूगी ते की बुलोगी इस कारण ओ गुंगी भी हो गई एहो जे हलात विच हैलन गुसे अते बेवसी विच चट पटाउन दी ते बेव का भू हो जान दी पर उस दे मापे अते अधियापिका उस प्रती सहन शीर रहे अते उस लई सहाई बने रहे ठीक है रच्चे उना दी मेहनत सदका हैलन मापाप ते टीचर दी मेहनत सदका कोई भी बच्चा जदो भी कुछ बंदा है मापाप ते टीचर दी सदका ही बंदा है मेहनत सदका हैलन दे शक्द पंड़ार विच वादा हो लगगा उसने ब्रेल लिपी सिखी कर दो